अगर आप रूटीन लाइब से बोर हो गए हैं तो गूमो अगर आप अपने विचारों को और ज्यादा खूबसूरत बनाना चाहते हो तो गूमो अगर आप अपने आपको और बहतर जानना चाहते हो तो गूमो और फाइनली अगर आप अपने करीबी को और करीब लाना चाहत तो गूमो यस दोस्तों गूमो गूमो और गूमो स्वागत है आपका सफर नामविद बावप्यूश में और आज हम आपको लेके जा रहे हैं सिक्किम की कापिटल गैंटॉक विच इस दा इस्टरन पार्ट ओग सिक्किम सो चलिए इन खूबसूरत वादियों में आपका स्व दोस्तों मुंबई टू बाग दोगरा पहुँचने में डाई से तीन गंटे लगते हैं विकास अगर आपको गैंक टॉक जाना हैं वन वे इस बाई फ्लाइट अनदर वे इस अफ्कोर्स बाइट प्रेन एंड थर्ड इस बाई रोल सो सबसे पहले आप बाग दोगरा पहु निकले थे और दोपयर को करीवन दो बज़े पहुचे बट वाया कॉल कटा गये तो वे सेवड अराउं 10,000 रुपीज पर परसन बाग दोगरा से हम निकले कैपिटल ऑफ सिक्किम ताइस गैंक टॉक की तरफ विच तेक 6-7 आवर्स ट्राइ कीजिए कि दो बज़े तक आप बाग दोगरा पहुचे है और बाग दोगरा से आप अपनी गाड़ी भी ले सकते है या शेर कैप भी ले सकते हमने इनो वाली थी जिसका कॉस्टिंग था 4,500 रुपीज तो लेट स्टार्ट जर्नी अव एट बेस्ट प्लेस तो विजिट इन अरूंड गैंक टॉक नाथुला पास विस्लिंग पास इंडो चाइना बॉर्डर में आपका स्वागत है 14,410 फीट पे हम लोग यहां पे खड़े है और जश्ट चुम्भी वेली के पास है यहां पे खड़े रहना इस टॉर्चर इंडोंड लोग यहां पे खड़े रहना इस टॉर्चर इंडोंड नो हमारे जवान 24 by 7 और 365 देश्ट पास्ट करते है यहां पे किस तरह से देश की हिपाज़त करते हैं इस प्लेस फिफ्टी दू किलोमेटर फ्रम केंटॉक और तीन से चार गंटे यहां पे पहुंचने को लगते हैं बट दोंट फॉर्गेट तो टेक परमिट इन एडवांस अधरवाइस इस वेरी वेरी डिफिकल्ट तू रीच ओवर हियर इप प्रवाइट अल्टरनेट पि खुबसूरत तो बनाये ही हैं लेकिन जिन वादियों के थ्रू हम लोग निकल रहे हैं और पहुंच रहे हैं वो और भी ज़्यादा हमारे लिए इजी कर दिया है मेंली फॉर्ट टूरिस और एंड बे इस खुबसूरत जगह के लिए कहना चाहूंगा मुम्किन नहीं या वक्त की रफ्तार रोक ले कुछ फल टहर के प्यार की एक शाम जीतो ले फिर जिन्दगी में आपके ये साथ हो ना हो शायद फिर इस जनम में मुलाकात फिर हो ना हो चंगु लेक जिसका दूसरा नाम है जॉम्गो लेक ये ग्लेसियल लेक है विच इस 40 किलोमेटर ज़स्ट बिफोर नाथूला पास और ये 12,313 फीट पे है सरदी में पूरी की पूरी फ्रीज हो जाती है और अगर आप उसको उपर से देखेंगे तो ये ओवल शेप की नजर आती है इसकी लेंद करीबन 2743 फीट है और डेप्थ इस 49 फीट दोंट फॉर्गेट तो टेक जॉय राए और डेकोरेटेट याक्स याँ इस लेक के बाज़ में आपका एक शिवा टेंपल मिल जाएगा आपका पर दो प्रे इस लेक के बाज़ी में आपको एक शीवा ठैमल मिल जाएगा दोस्तो जब आप गैंग्टॉक में आरे हैं तो इस्ट गैंग्टॉक देन गो तो नॉर्थ देन साउथ और फाइनली वेस्ट और गैंग्टॉक का जो एक बहुत ही इंपोर्टन तूरिस्ट पॉइंट है यह रोप वे गैंग्टॉक अगर आप वीडियो कामरा ले रहे हैं तो 100 रुपीज और थी यह रोप यह 935 मिटर्स का लॉंग एरियल व्यू है विच इस ब्रेक टेकिंग आप गैंग्टॉक यह रोप यह बहुत ही बहुत ही बीटिफुल राइड है जादे लंबी नहीं है अरॉंड 10 मिनित की राइड है and 20 people can ride at one time so एक time पे आप एक side का view लीजे और जब return हो रहे हैं तो just exchange कर लीजे जो भी वहाँ पे है उसके साथ and second side का view भी enjoy कीजे पूरी की पूरी राइड में आपको Bollywood के old songs background में सुना ही देंगे and gang talk looks beautiful from the top so enjoy the ride so दोस्तो Ganesh Talk आप इंडिया के कोई भी कोने में चले जाएए या in fact today world के कोई भी कोने में चले जाएए गनपदी बापा के दर्शन तो आपको होई जाएंगे कही ना कही so बहुत खूबसूरत लाइन है मेरे मनमंदिर में तुम भगवान रहे मेरे मनमंदिर में तुम भगवान रहे मेरे हरे क्रिप में तुम महमान रहे and it is 100% true पूरे वोल्ड में पूरे इंडिया में इतनी जगे गुम लिये it's all because of Ganpati Bappa and just want to say thank you Ganpati Bappa Ganpati Bappa Moria जब आप इस temple में आ रहे हैं you are again going to get the best view of the city colorful prayer flags दिखेंगे आपको and don't forget to be sikkim couple over here enjoy the traditional looks जिसको बाकू और खो बोलते हैं in case of ladies as well as gents तो ये looks में आप बहुत ही खूबसूरत लगोगे तो कुछ पल के लिए sikkim couple बनके भी जी लिजिए enjoy the Ganpati Bappa temple Mahatma Gandhi Road Gangkok का downtown है one of the most beautiful street and cleanest street of sikkim and आपको ऐसा लगयागा कि आप Singapore में या Bangkok में और street don't forget to stay one night at this place हम लोग भी यहाँ पे एक रात के लिए रुके थे because आपको एक शाम यहाँ पे जरूर बितानी है it's one of the most beautiful place of the whole sikkim prayer flags जो आपको sikkim में हर गली में हर रोट पे हर mountains पे जरने के नीचे कहीं पे भी आप जाएंगे prayer flags आपको बहुत सरे नजर आएंगे इसका रीजन है it is for peace for compassion for prosperity for strength for wisdom and for overall well-being of the people blue represents sky and space white represents air and wind red represents fire green and yellow represents water and earth it is believed that when wind flows the prayer written on the flag starts reciting and therefore kept high in the air बहुत ही खूबसूरत विचार है और इन विचारों को पूरे के पूरे सिक्किम में आप अनुबव कर पाएंगे beautiful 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 जब आप सिक्किम में आ रहे हैं तो आपको बहुत सरे waterfalls मिलेंगे whether it is Lassa waterfall Mandakini waterfall and other waterfalls also if you have kids then don't forget to enjoy the zip line over here and waterfall कहीं से भी बहुत ही खूबसूरत लिखते हैं तो वहाँ पे कुछ टाइम जरूर बिताइएगा बट जब आप East Sikkim से North Sikkim में जाएंगे आपको बहुत बड़े-बड़े beautiful waterfalls मिलेंगे जिसमें से सबसे famous है Amitabh Bachan waterfall that is Naga waterfall जो हम अगले वीडियो में आपको दिखाएंगे दोस्तो हनुमान टॉक टॉक का मतलब होता है मंदिर और इस मंदिर को बनाया था इंडिय नामी ने 2008 में इसके पीछे स्टोरी बहुत सिंपल है कि ऐसा माना जाता है कि हनुमान जी जब संजीवनी बूटी लेके आ रहे थे तो उन्होंने इस परवत के ऊपर थोड़ी देर विश्राम किया था यह करीबन 7200 फीट पे है और यहां से कंचें जंगा का जो पीक है बहुत ही खूपसरत और बहुत ही क्लियर नजर आता है और अगर आपकी किसमत अच्छी हुई आसमान खुला है तो बहुत ही अच्छा स्नो कैप्ट माउंटेन आपको कंचें जंगा का नजर आएगा यहां से आपको पैनरोमिक व्यू भी मिलता है पूरे के पूरे गैंग टॉक सिटी का और बजरंग बली जी के साथ साथ यहां पे श्रीराम, सीता जी और गनपदी बापपा जी का भी टेंपल है और लास्ट में कौन नहीं जानत है नाम तुमारा कौन नहीं जानत है नाम तुमारा तभी संकट मोचन नाम तुमारो जै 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 बजरंग बली तोड़ सब दुश्मन की नली सो फाइनली दोस्तो बिग ब्रदर ओफ सेवन सिस्टर्स सिक्किम का इस्ट सिक्किम सीरीज यहां पे खतम होते हैं और अंत में यही कहना चाहूंगा फूलो की दुकाने खोलो खूलो की दुकाने खोलो खुश्बु का व्यपार करो इश्क खता है तो यह खता एक बार नहीं सो बार करो येस, that is what इस्ट सिक्किम से हमने सीखा है तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में प्लीज टेक केर अफ यूर पेरेंट्स हकुना मटाटा और अगला वीडियो होएगा नौर्थ सिक्किम दाद इस लाचुंग एंद लाचिन